Hello student, welcome to my channel once again. बच्चों कैसे हैं आप लोग? बच्चों आपने किसी मकड़ी को जाला बनाते हुए देखा है? Spider web, it's not a web series, but अगर आपने कभी देखा होगा तो उसमें इतनी स्ट्रेटेजी लगी होती है, इतने प्यार से जाला बनता है कि कोई भी शिकार बच के ना निकल जाए। बच्चों कुछ इसी तरीके की स्ट्रेटेजी आपको फॉलो करनी है ताकि आप अपने बोर्ड का पेपर फोड़ सकें, चाहे वो cbsE बोर्ड हो, चाहे वो यूपी बोर्ड हो, चाहे वो बिहार बोर्ड हो, चाहे वो किसी भी स्टेट का बोर्ड हो। ठीक है, कुछ स्ट्रेटेजी आपको फॉलो करनी है। वैसे तो आप लोगों को सब कुछ पता है क्या करना है, कैसे करना है, कितना आएगा, ठीक है, कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन कौन से सैंपल पेपर करने हैं, सब आप लोग देख भी चुके हैं, पढ़ भी चुके हैं, सीख भी चुके हैं। जो मेन चीज़ आपको सीखनी है ना, वो आप सीखनी है एंड टाइम पे Time Management. Time management क्या होता है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। मतलब आपको जो पेपर आएगा ना बच्चों, 80 नंबर का पेपर मिलेगा, 3 घंटे आपको मिलेंगे। 3 घंटे का मतलब कितना हो गया, 180 मिनट्स। ये जो 180 मिनट्स हैं, ये 80 नंबर में कैसे डिस्ट्रीब्यूट करने हैं, that is a main important part. कई बार क्या होता है, एक 2 नंबर का क्वेश्चन होता है, बच्चा उसको करने में 6 मिनट लगा देता है, 7 मिनट लगा देता है, कोई कोई बच्चा 10 मिनट लगा देता है। पता चलता है जो लास्ट का 5 नंबर का क्वेश्चन है वो छूट गया। तो बच्चों ये चीज़ से हमें बचना है, तभी हम लोग अपने 100 में 100 नंबर पूरे निकाल पाएंगे। तो मैं आपको बोर्ड पे समझाने जा रहा हूँ कितना टाइम कितने क्वेश्चन में देना है। छोटी सी वीडियो है, पूरी देख लेना, समझ लेना, आप लोग 100 में 100 नंबर 100% निकाल देंगे। आइए देखते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं बच्चों हमारा मैथ्स का पेपर किस तरीके से आएगा। बाद में मैथ्स के पेपर कर रहा हूं, बाकी ना ये स्ट्रेटेजी आप हर पेपर में फॉलो कर सकते हैं। अब ध्यान से देखो बच्चों, 3 घंटे का पेपर होगा, 180 मिनट हमें मिलेंगे, 80 मार्क्स का पेपर आएगा। 1 मार्क्स वाले 20 क्वेश्चन आएंगे, 18 क्वेश्चन आपके एमसीक्यू होंगे, 2 क्वेश्चन आपके असर्शन रीजनिंग के होंगे। ठीक है, 20 मार्क्स टोटल हो गया। 2 मार्क्स वाले आपके 5 क्वेश्चन, टोटल मार्क्स 10। 3 मार्क्स वाले आपके 6 क्वेश्चन, टोटल मार्क्स 18। 4 वाले आपके 3 क्वेश्चन जो हमारे केस स्टडी होंगी, 3 केस स्टडी आएंगे आपके एग्जाम में 12 मार्क्स की। 5 वाले 4 क्वेश्चन होंगे बच्चों 20 मार्क्स के, टोटल हमारे 80 मार्क्स का ये पेपर आपको cbsE बोर्ड में आने वाला है। इसी तरह से पेपर अलग-अलग हिसाब से अलग-अलग बोर्ड्स में आएगा। ठीक है, अब बच्चों स्ट्रेटेजी क्या है, जो आपका Golden Rule है, the golden rule is that 1 marks के लिए आपको 2 मिनट डिवोट करने हैं। ठीक है, आज से आपको क्या ध्यान रखना है, जो आपका Golden Rule है, the golden rule is 1 marks is equals to 2 minutes. ये आप अगर फॉलो कर गए पूरे एग्जाम में, अगर आप ये फॉलो कर गए बच्चों पूरे एग्जाम में, तो आपको टॉप करने से कोई रोक नहीं सकता और आपका पेपर ना छूटेगा और आपको बहुत टाइम मिलेगा हर क्वेश्चन करने के लिए। आप ये देखिए 20 मिनट से हमारे क्वेश्चंस आएंगे, 20 मार्क्स से क्वेश्चन आएंगे, तो 20 मार्क्स इंटू 2 40 मिनट्स आपको एमसीक्यूज में देने हैं।
40 मिनट्स आपको एमसीक्यूज में देने हैं और 40 मिनट्स में आराम से एमसीक्यूज हो जाएंगे। क्यों हो जाएंगे? क्योंकि 15 मिनट ना आपको पेपर पढ़ने के लिए मिलेगा स्टार्टिंग में। आपको पता है बात, जब भी आपको पेपर डिस्ट्रीब्यूट होगा 15 मिनट reading time होता है, उस reading time में आपको पता चलेगा कौन सा एमसीक्यू आपको आता है, कौन सा एमसीक्यू आपको नहीं आता। कई सारे एमसीक्यू ऐसे होते हैं फटाफट फॉर्मूले बेस्ड होते हैं, टिक लग के आंसर आगे फटाफट निकल आता है। तो 40 मिनट सफिशिएंट है। बच्चों 2 मार्क्स का एक क्वेश्चन आएगा, उसमें आपको 4 मिनट देने हैं। मतलब आपको सोचो 4 मिनट में क्या 2 मार्क्स का क्वेश्चन आप नहीं कर सकते? आराम से कर दोगे। तो इसको अगर मैं 2 से मल्टीप्लाई करूं तो 20 मिनट्स आप इजीली ये 5 क्वेश्चन कर जाओगे। ऐसी बच्चों 3 नंबर वाले 18 इंटू दो थर्टी सिक्स मिनट्स आपको इसको देने हैं, 24 मिनट्स आपको देने हैं केस स्टडी में। 3 केस स्टडी आएंगी, एक केस स्टडी में 8 मिनट से ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं। वैसे तो बच्चों 5 या 6 मिनट में केस स्टडी आप पढ़ के आंसर भी निकाल लोगे। आंसर निकालने में तो 1 या 2 मिनट ही लगते हैं, बस टिक करना होता है। जो मेन पोर्शन होता है ना वो केस स्टडी पढ़ के समझना होता है, वो 5 या 6 मिनट में आपकी हो जाएगी। और 8 मिनट अगर आप एक केस स्टडी पे दोगे तो एट थ्री ट्वेंटी फोर मिनट्स में काम हो जाएगा। ऐसी बच्चों जो आपका 5 नंबर वाला एक क्वेश्चन होगा ना, उसमें आपको 10 मिनट्स, ओ माई गॉड, बहुत सफिशिएंट है, बहुत ज़्यादा है। तो फाइव टू ज़ा टेन, तो अगर मैं बात करूँ 4 क्वेश्चन की, ट्वेंटी फोर्टी मिनट्स में आपका ये भी हो जाएगा। अगर आप कैलकुलेट करोगे ना, एट्टी टू ज़ा वन सिक्सटी मिनट्स बैठते हैं, फिर भी बच्चों आपके 20 मिनट्स आपके हाथ में अभी हैं। और वो 20 मिनट्स आप लोग चाहे तो रिवाइज कर लो पेपर को, चाहे तो कई बार क्या होता है 2 नंबर का क्वेश्चन बड़ा आ गया, 1-2 मिनट इसमें ज़्यादा लग गए। कई बार क्या होता है 5 नंबर वाले क्वेश्चन में कैलकुलेशन ज़्यादा आ गई, या कई बार क्या होता है आपने एक क्वेश्चन में मिस्टेक कर दी और आप उसको दोबारा कर रहे हो, तो जो आपके 20 मिनट्स रिमेनिंग रह जाएंगे ना, वो इस तरीके से यूटिलाइज हो जाएंगे। तो बच्चों 80 में से 80 नंबर निकालना कोई मुश्किल नहीं है, बस आपको ये रूल याद रखना है, 1 mark equals to 2 minutes. इसी के अकॉर्डिंग सैम्पल पेपर वगैरह की प्रैक्टिस करो, या कोई भी आप अगर टेस्ट देते हो 3 घंटे वाला, तो यही स्ट्रेटेजी फॉलो करो, इसी की प्रैक्टिस करो, आपका पेपर टनाटन जाएगा। Best of luck from my side, ये मैं आपको बताना चाह रहा था, ध्यान रखना। Good luck, bye everybody.